हेलो गाइस, आज हम बात करेंगे Realme C25 के Status Bar आइकॉन्स के बारे में। जैसे कि आप लोग अभी हमारे फ़ोन में Status Bar देख सकते हैं कि बैटरी परसेंटेज भी शो नहीं कर रहा, ना सिम आइकॉन शो कर रहा है, ना ही Internet Speed Meter शो कर रहा है। सो आप लोगों के फ़ोन में भी इस टाइप का देखने को मिल रहा होगा और आप लोग सोच रहे होंगे यार कि मैंने तो अभी जस्ट मोबाइल परचेस किया है और ये सब क्यों नहीं दिख रहा है। सो मैं आप लोग बता दूँ, ये सब देखने के लिए आप लोग को सेटिंग में जाके ये सब फीचर्स जो है ऑन करना पड़ता है, जो कि मैं आप लोग को इस वीडियो में बताने वाला हूँ। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोग हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल का आइकन को प्रेस कर लीजिएगा। सो गाइस देखिए, सबसे पहले आप लोग को करना क्या पड़ेगा ना, यहाँ पे आप लोग को सेटिंग ओपन करना है। उसके बाद आप लोग को यहाँ पे जो है ऑप्शन मिलेगा नोटिफिकेशंस का एंड Status Bar का, इस पर क्लिक कर दीजिएगा। उसके बाद यहाँ पे जो Status Bar वाली सेटिंग मिलती है बैटरी परसेंटेज की, सिंपली इसको ऑन कर लेना, तो यहाँ पे बैटरी परसेंटेज शो होने लगता है। उसके बाद सेकंड ऑप्शन है रियल टाइम नेटवर्क स्पीड का। इसमें हमें क्या रहता है कि जब भी हम इंटरनेट यूज़ करें, डाटा ऑन करेंगे हम अपने फ़ोन में, तो ऑटोमेटिक जो टाइम दिख रहा है, टाइम के जस्ट बगल में आप लोग को Internet Speed देखने को मिल जाएगी कि लगभग कितनी आप लोग को वर्तमान में रियल टाइम में नेटवर्क स्पीड मिल रही है, Internet Speed मिल रही है। उसके बाद जो आप लोग का सिम कार्ड का आइकॉन रहता है उसको शो कराने के लिए नोटिफिकेशन पे क्लिक करिए, इसको आइकॉन कर देना जिसमें आप लोग को नोटिफिकेशन भी शो हो और सिम आइकॉन भी शो हो। तो ये सब सेटअप आप लोग करेंगे तभी जाके आप लोग के फ़ोन में बैटरी परसेंटेज, सिम आइकॉन और Internet Speed Meter शो होगा। सो इस टाइप से आप लोग सेटअप कर सकते हैं अपने Status Bar को। आगे चल के आप लोग को इस मॉडल के ऊपर और भी इंपॉर्टेंट वीडियोस मिलते रहेगी। बस आप लोग हमें कमेंट्स करके बताते रहिएगा कि आप लोग किस टॉपिक के ऊपर वीडियोस चाहिए। उम्मीद करते हैं आप लोग को वीडियो पसंद आएगी। Jai Mata Di.